दोस्तो बॉल्यूट में कई खुबसूरत अभिनेत्रियां हैं जो अपनी खुबसूरती के बदोलत कई पुरुसकार अपने नाम कर चुकी हैं लेकिन आज हम बॉल्यूट की उन अभिनेत्रियों के बारे में बताएंगे जिनकी बेटियां उनसे भी ज्यादा खुबसूरत है नमबर एक रविना टंडन रविना टंडन आज कोई पहचान का महताज नहीं है रविना टंडन ने 90 के दशक में कई सुपरीट फिल्में दे चुकी है अपनी अदाओं से हर किसी को दिवाना बनाने वाली रविना टंडन आज भी बहत खुबसूरत और बोल्ड दिखती है बा के दशक की मशूर अभिनेतरी रानी मुखल जी ने अपने अभिनेश से सब्कों दिवाना बना दिया उनकी एक्टिंग्म हमेशा से लोगों को पसंद आती रही है रानी मुखर जी ने कई सूपररीट फिल्मों में काम किया आज भी रानी मुखर जी की खुबसूरती में को चोदरी का नाम 90 के दशक की खुबसूरत एक्ट्रेस की लिस्ट में शुमार है महिमा चोदरी कई सुपरीट फिल्मों में काम कर चुकी है बात करे महिमा चोदरी की बेटी के बारे में तो आपको बता दे क्योंकि बेटी का नाम आरियाना चोदरी है और वहां दिखने में बह की टौप अभिनेत्रियों में आता है इतना ही नहीं जुही चावला खुबसूरती के मामले में बड़ी बड़ी अभिनेत्रियों को टकर देती हैं बात करें जुही चावला की बेटी की उनकी बेटी का नाम जानवी है जानवी को कई बार उनकी मा के साथ दिखा गया है इसके बीच लाइम लाइट में बनी रहती है करिश्मा कपूर पहले की तरह आज भी काफी ज्यादा खुबसूरत दिखती है बाद करें उनकी बेटी की तो उनकी बेटी का नाम समायरा कपूर है जो दिखने में उनकी तरह ही खुबसूरत नजर आती है समायरा कपूर अपनी म क nostre राई बैटी की तो उनकी बैटी का नाम आराधिया बच्चन है जो भी ग्यारह साल की है अराधियापनी मा की तरह काफी खुबसुरत और क्यूट नजर आती हैं जैसा के आप देख सकते हैं नबर साथ काजोल काजोल नबे के दशक की बहतरीन अभी नेत्रियों में से एक हैं उन्होंने बॉल्यूट की कई बहतरीन फिल्मों में अभी नहीं किया हैं नबे के दशक में काजोल उतनी खुबसूरत नहीं दिखती थी लेकिन आ अभिनेत्रियों की बेटियों में से आपको किस की बेटी सबसे ज्यादा खुबसूरत लगी आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं